अब चलाव वाले कूं रजा भाई मैं सेयद अड़सलान कराची से 300W का DC सोलर सिस्टम मैंने इंस्टॉल करावा है दो प्लेटें लगी हैं ये 150-150W की है और ये तकशरीब दो साल से मेरे पास है एक देखें एक सेल जर्मनी की है और एक जो प्लेट है दूसरी वाली वो मैकस पावर की है ये इसकी डेट है मेनुफेक्टिंग डेट एक प्लेट की एक प्लेट मैंने पहले ली थी जिसकी पीमत खरीबन और शाड़े छे हजार थी पिर मैंने एक महीने के बाद दूसरी प्लेट ली जिसकी प्राइज शे हजार रुपए थी यह इसका स्टेंड है जो चौदा सो रुपए में मैंने खरीदा था इसमें मुझे पहले प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही थी वह यह के इसका जो यह वायर है यह पहले बहुत पतला था जिसकी वज़े से नीचे एमपेर नहीं आते थे लेकिन मैंने अभी यह वायर जो है ना वो इसका निया डाला है यह देखिए आप इस सिक्समें मुझे का वायर है कॉपर का केबल है फास्ट कंपनी का फ्लेक्सिबल यह मैंने अभी एक महीना पहले इसकी केबल चेंज करी है यह देखें और नहीं डाली है केबल डालने के बाद से जो सिस्टम की परफॉमंस है वह हंड्रिट परसेंट इंक्रीज कर गई है जबके जो डिस्टंस है इसका वह 65 फिट है मेरी प्लेटों से जो फासला है चार्ज कंट्रोलर का वह 65 फिट है यह यहां से आई है च्छत्पे से और यह यहां से नीचे चली गई है इस रख जो नीचे एमपेर आ रहे हैं वह तकरीबन यह मेरा सिस्टम लगावा है यह रहा तकरीबन पंदरह एमपेर नीचे आ जाते हैं और फासला भी 65 फिट है बिस्टेंग यह तकरीबन चार हजार रुपे की वायर तकरीबन पडियेट 6 एमम की पाकिस्टानी केबल है फास्ट का मैं आप लोगों को यही मश्वरा दूँगा कि अगर सिस्टम आपने लगाया हुआ है डी सी का या इसी का कोई भी लेकिन केबल के उपर कॉम्प्रोमाइज नहीं करें आप लोग तार जो है वो आप बहुत अच्छी लगाएं क्योंकि जो केबल है वो रीड की हड़ी की है अगर केबल आपकी हास दोर पर जो पैनलों से नीचे जा रही है वो अगर सही नहीं है तो आपका सिस्टम कभी भी सही नहीं के लेगा कि यह मेरा चार्ज कंट्रोलर है कि यह मैंने इसके 1500 का कि देखें इस वाफ 11 एंप्यार 10 एंप्यार इसके आ रहे हैं 9.4 कि देखें 10 एंप्यार हो गए 11 हो गए 12 हो गए इस वाफ इसके एंप्यार आ रहे है तो यह तकरीबन मुझे 14-15 एंप्यार आराम से देते हैं देती हैं दो प्लेटे हैं डेर डेर सो वाट की प्लेटे हैं यह चार्ज कंट्रोलर का नंबर भी अगर मैं आपको दिखा सकूँ तो चले मैं इसका नंबर आपको शेद यहां नजर नहीं आ रहा है यह 15-100 एंपे मैं ने लिया था चार्ज कंट्रोलर और बितरीन चल रहा है यह सवाम समान दो सान पुराना है इस पूरे सिस्टम की सबसे अच्छी और सबसे जबदस चीज खुर्षीत का ACDC फैन है इस पंखे की पर्फॉर्मेंस इतनी अच्छी है कि मैंने आज तक ऐसा फैन नहीं देखा और मेरे घर में यतने भी पंखे लगे हुए हैं उन सबसे अच्छी हवा और स्पीड खुर्षीत के ACDC फैन की है यह फैन मैंने 4700 का लिया था तकरीमन कोई 1.5 महीने पहले बहुत अच्छा पंखा है बहुत अच्छी स्पीड और एमपेर भी कम है यह इसकी तार है DC के लिए मैंने डाली लिए और यह बैटरी पर जा रही है यह भी कोपर की वायर है यह मैंने 40 रुपए मीटर सदर से ली थी flexible cable है यह भी dual core और विहतरीन जो है इसका रिल्ट है और यह जैसा AC पे चलता है उसी तरह यह इसकी performance है और यह DC पे चलता है मैं भी आपको चलाके दिखाऊं यह देखें पंके की performance इसमें मैं आपको एक बात और बता दूँ कि जो पंके की वायर है जो DC की वायर डाली है आपने वो भी जो है आप copper की वायर इस्तमाल करें अगर उस वायर को आप silver की इस्तमाल करेंगे तो DC पे पंके की speed कम हो जाएगी तो लोग यह तक कहते हैं कि फुर्षीद का फैन जो है वो DC के ओपर speed सही नहीं देता वो वायर सिल्वर का होता है आप फैन में भी जो तार इस्तमाल करें वो तार जो है वो copper का इस्तमाल करें जो फैन जे बैटरी तक जा रहा है यह फुर्षीद का remote है फैन तो अगर आप करेंगे तो पंके की स्वीड में कभी भी फरक नहीं आएगा शिस्टम में वायर में compromise नहीं करें अगर आपने सिस्टम में वायर में compromise करा जैसे मैंने पहले अपने सिस्टम में वायर डाली हूई थी हल्की यो पैनल से और मेरा जो सिस्टम है वो चल ही नहीं रहा था सिर्फ 4 एंपयर मेरा सिस्टम दे रहा था लेकिन तार बदलने के बाद बायड चेंज करने के बाद यही सिस्टम अभी 15 एंपयर पर चला था जैसा कि मैंने आपको दिखाया 11,500 एंपयर अभी भी आ रहा है यह प्रसीत का सेलिंग फैन है और ऐसे जो मेरे पास सुबू के फैन है तीन फैन ऐसे मेरे पास है बलकुल सेम ऐसे ही यह भी मैंने दू साल पहले जिस अपना सिस्टम लगाया था उस लिए था खरीदा था मैंने और इस फैन की कि प्यूमत थी तैस सो पचास रुपए इस फै मैं दिखा सकूँ यह दिखें यह बारा वर्ट का पंखा है यानि कि यह फैन सिर्फ एक एमपेर पर चलता है और दो साल से यह पंखा मेरे पास है और कोई प्रॉब्लम किसी भी पंखे में नहीं होई और मैं पस तीन फैन है ऐसे और एक खुडशीत का सेलिंग फैन है तो मै इस्तमाल कर रहा हूं बहुत अच्छी तरह बेटरी चल रहा है कि यह मैंने फूनेक्स की बेटरी लगाई भी है यह तकरीमन हंड्रिड इसका नंबर है लेकिन पैसाटंपेर की बैटरी है यह फूनेक्स की अब और यह मैंने छे हजार रुपर में लिए तकरीमन तेड़ माईना पहले यह फूनेक्स का नया मॉडल है मैं आपको दिखाओं यह देखें यहां से अगर आपको पैसाटंपेर की बैटरी है फूनेक्स की लेकिन मैं आप से यह कहता हूँ कि अगर आपने अपना सिस्टम अच्छी तरीके से चलाना है तो आपको मस्कम सौ एमपेर की बैटरी इसको पर लगाए क्योंकि मेरा बैक अप इतना ज्यादा मुझे जरूरत नहीं है इसलिए मैंने इसके ओपर पैसाटंपेर की बैटरी लगाई है यह फोनिक्स की नया मॉडल है जो सिर्फ सोलर के लिए है सोलर और यूपीस के लिए है इसका मॉडल नंबर देखें आपको शाय जहां से नजर आए मैं लिठा जो यह देखें इसका मॉडल नंबर भी एक शिफ्टी इसके लिखा है 85DF 1R 430 डबल सी एक यह कॉल लाइट मेरे पास लगी हुए है यह सुकू का बल्व है 18 वाट का यह 180 रुपे में मैंने सदर से खरीदा था और यह सारा समान मैंने सदर सर्मत रोट से ही खरीदा हुआ है प्लेटे बीड़ी पास एक इनवर्टर भी है यह देखे आप यह 500 वाट का इनवर्टर है 1150 रुपे में मैंने सदर से खरीदा था और तकरीबान इसको भी खरीदे वे एक साल हो गया मैं इसको बहुत ज्यादा इस्तमाल नहीं करता लेकिन मैंने इसको इसको इस्तमाल करके देखा है इसकी पर अधर मैंने सॉल कौलब कर अंदर से देखा है जिसका सरकेट है को यहां से मैंने जिसको भी अच्छा है मैंने बह देने के बाद में अच्छा है जब इसको देखें दो दिखें पोजिशन के है अंदर की लेकिन यह बी और इसको भी मैंने चकरिबन तरह 1-2002-300 वट अगरा कि अज़े हम प्रेट का लूट डाल दें तो यह बहतरीन काल करता है यह इसका फैन है बहतरीन किलता है यह बैस को वैसे इतना इस्तमाल नहीं करता को जो मुगे इसकी दुरुवत नहीं है अब मुगे अब दो साल से मेरे बैसी का सिस्टम लगा वाइए हूं है यह प्लेटों की पर्फॉर्मंस हंड़िट परसेंट है विलकुल भी किसी किसम की प्लेटों में कमीनी आई 2 अच्छी चैना रही है अंची तरह एमपेर हैं उती तरह वोंट है करन्ट है तो ये मैंने आपको जोंग रबस चीज़े चीज़ें इसकी तफशीर बता दी और बहुत कुछ मैंने रदा भाई से सीछा रदा भाई की रूडियो से अपने सिस्टम को अपग्रेट करा और जितनी भी चीज़ें लगी हैं ये सब मैंने रदा भाई की एडवाईस से ली हैं उनसे पूछ कर और उनसे मस्वरा करकर मैं बहुत परिशान था अपने सिस्टम से कि वो एमपेर पूरे नहीं दे रहा रदा भाई ने मुझको एडवाईस दी गया उसकी तार चेंज करें केबल चेंज करें और केबल चेंज करने के बाद सिस्टम पूर मदेदार हो गया झाले ने मुझको ए।